Hello guys, welcome to our channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ICICI Direct में आप ट्रेडिंग कैसे करेंगे। ओके, फर्स्ट ऑफ ऑल अगर आप स्टॉक मार्केट ट्रेडिंग सीखना चाहते हैं, ट्रेडिंग से पैसे कमाना चाहते हैं, तो आप हमारा ये WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। ठीक है, अब हम ओपन करते हैं ICICI Direct. Then अगर आपने इसमें अकाउंट ओपन नहीं किया होगा तो लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। स्टॉक में अगर आपको ट्रेडिंग करना है या फिर ऑप्शंस में करना है, आप दोनों में ही मैं आपको करके बताऊंगा। देखिए दोनों का सेटअप लगभग सेम ही रहता है। अगर आपको ऑर्डर वगैरह लगाना होगा तो जैसे मैं कमोडिटी की बात करता हूँ यहाँ पे, ठीक है, सेशन एक्सपायर, सो दोबारा से मुझे लॉगिन करना पड़ा था। यहाँ पे मैं कमोडिटी में भी क्लिक करता हूँ। ठीक है, कमोडिटी की ऑप्शन चेन यहाँ पे ओपन करता हूँ, जैसे कि सिल्वर का देखता हूँ मैं। ओके, यहाँ पे ऑप्शन आ चुके हैं इसके। ओके, राइट में आपके पुट के ऑप्शन, यहाँ पे कॉल के ऑप्शन। अब जैसे कि कोई भी ऑप्शन को मैंने सेलेक्ट किया, जैसे ये ऑप्शन है, ठीक है, जिसका 26 नवंबर को एक्सपायरी है, मैं बाय पे क्लिक करूँगा। एंड लॉट्स मुझे कितने बाय करना है, मतलब एक लॉट में होते हैं इसके 30 क्वांटिटी। ठीक है, तो जैसे मैं 5 लॉट बाय करना चाहता हूँ, मार्केट प्राइस पे मैं बाय करना चाहता हूँ और सिंपल मैं यहाँ से बाय कर सकता हूँ, बट अभी मार्केट बंद नहीं तो इसमें उतना बेटर व्यू नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे मैं स्टॉक पे क्लिक करता हूँ, किसी स्टॉक पे मैं क्लिक करता हूँ एंड uh, जैसे मैं सोच रहा हूँ टाटा पावर में मैं ट्रेडिंग करना चाहता हूँ, तो इस पर मैंने क्लिक किया, then bye पे मैं क्लिक करूँगा। अब इंट्राडे में करना चाहता हूँ फ़िलहाल। अब मैं अपनी क्वांटिटी डाल लूँगा, फॉर एग्जांपल मैं पच्चीस पचास क्वांटिटी डाल लेता हूँ। यहाँ पे मार्केट प्राइस में कर लेता हूँ, स्टॉप लॉस लगाना तो स्टॉप लॉस भी मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ। Then bye पे मैं क्लिक करूँगा और सिंपल मैं यहाँ पे टाटा पावर में इंट्राडे ट्रेडिंग करूँगा। इंट्राडे का आपको मतलब पता होगा, सेम डे बाय करना, सेम डे सेल करना। ठीक है, सेम आप ऑप्शंस में भी इस तरीके से ही ऑर्डर लगाते, बट ये तो मैंने आपको एप्लीकेशन यूज़ करके बताया। इंपॉर्टेंट ये होता है कि आपको ये प्रेडिक्ट करते आना चाहिए कि आपको कहाँ पे बाय करना चाहिए, कहाँ पे सेल करना चाहिए, आपको प्रॉफिट आना चाहिए। तो ये अगर आपको पता करना है तो इसके लिए आप हमारा WhatsApp चैनल फॉलो कर सकते हैं, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। सो टॉपिक इज कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।